निव आजात गणिश उत्सव समीती के तत्वाधान में हर साल की तरह इस साल भी सेक्टर्टू सेंटरल एवेन्यू में भविता से गणिश उत्सव मनाया जा रहा है विशाल प्रतिमा भगवान गणिश की यहां पर विराजमान की गई है रोजाना हजारों शद्धालों यहा चुके हैं सपनों की नगरी में नियू आज़ाद गणिश उत्सव समीती की तत्वा उधान में 49 वर्षों से जो गणिश उत्सव का पर्व हर शरुलास के साथ मनाया जाता है उसकी तयारिया अब पूरी चरम पर है और आज शाम को फाइनली बपा यहां पर विराजमान हो करेंगे हम सब्सक्तारा आपको उर् रशे हमारी हम हम पैस्मान पे नगरी में सपनों की नगरी सपनों की नगरी यहां पर आप देख सकते ही जो पेड़ है सफेद है इसे की मुझे जो कॉल आये थी वह इसलिए थी कि पूरे भव वे प्योस्त को तयार किया गया है कलकत्ता से आये कारीगरों ने वहुत ही बारिकी से एक फूल एक पत्तियों को तयार किया है बहुत महँंगे इस्टुमेंट भी लगे हैं धर्माकॉल कॉर्क बहुत सारी चीजों से बने इस सेट अप को आप शाम को देखने आ सकते हैं आरती में शामिल हो सकते हैं और बपा से आश्रवाद प्राप्त कर सकते हैं आप देख सकते हैं बपा की मूर्ति भववे विराजमान तो है लेकिन अभी विधिवत विधिवत पूजा नहीं हुई इसलिए हम पूरा उनको नहीं दिखा पा रहे हैं आप देख सकते हैं और लगातार हमारे साथ बने भी रहेगा दस दिन हम आपके साथ फेसबुक लाइव में डी लाइव में और घर ग्रैंड एसी निउस के एक नुमबर चनल पर आपको ला हालू आते हैं पपा का हशिरवाद लेने इस सेटप को देखने पिछले साल का थेम भी बहुत अच्छा था हम पत्रकारों को समर्पित था और इस बार पर्यावरन संडक्षंड को ले करके यह थिम तयार किया गया है तो हम लगातार आपके साथ 10 दिरों तक बने रहेंगे और दिखाते रहेंगे यहां की जाकियों को यहां की प्रोग्राम्स को यहां की आरती को दमशकार